हेलो स्टूडेंट्स, वीडियो शुरू होने से पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक से आप हमको व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे हम आपको रेगुलर स्टडी मटेरियल वहां पे प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आप लोग इसको एक बार ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। स्टूडेंट्स, NEET entrance examination के लिए बचा हुआ टाइम डेली एक दिन आपका कम होता जा रहा है। जिस दिन आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ किया गया और एग्जामिनेशन के डेज के दिन आपको पूरा दो महीने का टाइम पीरियड आपको दिया गया, तब डेली डेली आपका टाइम यहाँ पे कम होता जा रहा है। इस टाइम को कैसे यूटिलाइज करना है, क्या इस टाइम पे भी अच्छे से पढ़ाई करके हम अपना सिलेक्शन सिक्योर कर सकते हैं, मेडिकल कॉलेज में अपनी सीट सिक्योर कर सकते हैं, इस बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। मैं आपको कोई भी टाइम टेबल नहीं बताने वाला। मैं पहली बात बता दूंगा, आपने काफ़ी सारी वीडियोस देख ली होंगी, आपको एक प्रीफर्ड टाइम टेबल बताया जा रहा होगा। मैं ऐसा कुछ नहीं बताने वाला आपको, लेकिन मैं आपको एक अलग अलग कैटेगरीज बताऊँगा। आप जिस कैटेगरी में अपने आप को रखना चाहें, आप उस कैटेगरी में अपने रख के उसी हिसाब से अपनी प्रिपरेशन करें। टाइम टेबल मैं बताऊंगा, उस टाइम टेबल को आप फॉलो करेंगे। इससे अच्छा ज़रूरी ये है कि आप किस टाइम पीरियड पे, किस टाइम के गैप में अपने आप को किस सब्जेक्ट के लिए सूटेबल फील करते हैं, आप उस चीज़ को रखें। हाँ, लेकिन इतना है कि टाइम टेबल बहुत अच्छा टाइम टेबल बनाइए। ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी और क्वेश्चन प्रैक्टिस दोनों को बैलेंस करके, आपको थ्योरी भी लेके चलनी है, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस भी लेके चलनी है, इन दोनों को बैलेंस करके एक अपना खुद का एक टाइम टेबल ज़रूर बनाइएगा। खुद के टाइम टेबल को फॉलो कीजिएगा, क्योंकि आपको मालूम है कि आपके घर के आसपास किस टाइम पे आप सुटेबल हैं, किस टाइम पे शो नहीं होता, जहाँ पे आप रिवाइज कर सकें, किस टाइम पे आप न्यूमेरिकल्स के लिए फोकस रह सकें। स्टूडेंट्स, इसके साथ अगर मैं आपसे बात करूं कि जो NEET entrance examination के लिए, अब मैं आपको तीन कैटेगरी में बात करता हूं। एक ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक बिल्कुल भी हार्ड वर्क नहीं किया, मतलब आपने बस अभी तक चल रहा था जैसे चल रहा है चलने दो, अभी तक आपने बिल्कुल हार्ड वर्क नहीं किया, तो ऐसे स्टूडेंट से मैं डायरेक्टली केवल एक ही बात करना चाहूँगा कि अब आपको बाहर की चीज़ें सारी भूल जानी है। अपनी टेबल, अपनी बुक्स और अपना पूरा सिलेबस, आपको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करने की ज़रूरत है। बिकॉज अगर अभी तक आपने कुछ नहीं किया है और आप चाहते हैं कि इन दो महीनों में आपका सिलेक्शन हो, तो कोई भी टाइम टेबल की वजह से ऐसा तीस दिन में निकाल ही दो, चालीस दिन में निकाल ही दो नीट, ऐसा कोई भी रामबाण कुछ नहीं है। केवल एक ही चीज़ आपके लिए कि फुल डेडिकेशन के साथ आपको हार्ड वर्क करना ही है। आप जो भी चीज़ें हैं, जितनी भी आपकी जो माइंड को डाइवर्ट करने वाली चीज़ें हैं, आपके मूवीज़, आपके बाहर घूमना, फ्रेंड्स, इन सबको कुछ टाइम के लिए भूल जाइए और फुल डेडिकेशन के साथ आपको अपनी टेबल पे यहाँ पे बैठ जाना है और साथ ही साथ अपनी फुल डेडिकेशन के साथ यहाँ पे स्टडी कर लेनी है। सेकंड, वो कैंडिडेट्स, वो स्टूडेंट्स जिन्होंने अच्छे से अभी तक बहुत हार्ड वर्क करके चले आए हैं, बहुत अच्छे से हार्ड वर्क किया, क्लास की थ्योरीज हो या फिर जो कुछ भी हो, न्यूमेरिकल्स भी उन्होंने बहुत अच्छे से लगाए हैं, क्लास में थ्योरीज भी उन्होंने अच्छे से पढ़ी हैं, फुल डेडिकेशन के साथ अभी तक आप लोग अगर स्टडी करते चले आए। अब आप लोगों के साथ ज़रूरी है कि आपने हार्ड वर्क बहुत कर लिया, अब ज़रूरी है कि आपको स्मार्ट वर्क यहाँ पे करना है। इतने टाइम तक आप बिल्कुल हार्ड वर्क करते आए, अगर एक एग्जामिनेशन फर्स्ट अगस्त को होता तो आपको वो हार्ड वर्क यहाँ पे काम आता है, लेकिन अब आपको थोड़ा सा टाइम मिल चुका है। इस हार्ड वर्क के साथ साथ अब आपको स्मार्ट वर्क भी करना है ताकि आप अपना एक सिलेक्शन के लिए बिल्कुल पाथ अपना बिल्कुल क्लियर कर सकें। स्मार्ट वर्क क्या है? मान लीजिए मैं आपसे बात करूँ केमिस्ट्री में आपने जीओसी फर्स्ट पढ़ा, जीओसी फर्स्ट में आपको इंडक्टिव इफेक्ट आपको अच्छे से आता है, लेकिन आप अपने टेस्ट पेपर देते हैं या फिर जब भी न्यूमेरिकल लगाते हैं, आप मॉक टेस्ट पेपर लगाते हैं, उस चीज़ को एनालिसिस कीजिए कि जीओसी फर्स्ट के जैसे क्वेश्चन आते हैं तो इंडक्टिव इफेक्ट के क्वेश्चन आपसे बन जाते हैं, लेकिन मीजोमेरिक इफेक्ट के क्वेश्चन में आप यहाँ पे गलती कर दे रहे हैं बार बार। मीन्स आपका मीजोमेरिक इफेक्ट अभी भी वीक पॉइंट पे है। आपको लगता है कि आपने थ्योरी उसकी पढ़ ली, आपको थ्योरी समझ में आ गई, लेकिन उसके क्वेश्चंस, उसके न्यूमेरिकल्स आपसे नहीं बन पा रहे हैं। मीन्स अभी आपका जो मीजोमेरिक इफेक्ट है वो आपका वीक पॉइंट है। इस चीज़ को अगर आपने पकड़ लिया और अपनी गलती को अगर आपने पकड़ लिया, ये आपका स्मार्ट वर्क हुआ। उठाइए उस चीज़ को, मीजोमेरिक इफेक्ट को रिवाइज कीजिए, जो क्लास में सर ने न्यूमेरिकल्स लगवाए उनको क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। एक बार मीजोमेरिक इफेक्ट के क्वेश्चन बिल्कुल शांत मन से लगाइए और जो आपका वीक पॉइंट रहा उसको ख़त्म कीजिए। फिर आपने किसी दूसरे चीज़ को एनालिसिस किया, जैसे कि आपने मान लीजिए बायोलॉजी को एनालिसिस किया और बायोलॉजी में आपको मालूम चला कि आपके जो क्वेश्चन है वो मॉलिकुलर बेसिस से आपके क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा गलत हो रहे हैं। मॉलिकुलर बेसिस के जो क्वेश्चन जैसे ही थोड़ा एग्जामिनर घुमा फिरा के बना दे रहे हैं, आपके टेस्ट सीरीज में आपके आ रहे हैं, उसमें आपको गलती हो रही है। आपने पेपर लगाया, पेपर को एनालिसिस किया, अब पैटर्न भी थोड़ा सा चेंज हुआ है तो आपको पेपर का एनालिसिस भी करना पड़ेगा। नए नए पैटर्न की मैं आपको बता दूं तो मैंने आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे जिन्होंने ज्वाइन किया उसको पहले ही उनको बता दिया कि ट्वेंटी ऑफ द जुलाई को आपका पहला मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर देंगे न्यू पैटर्न नीट के बेसिस पे जो होगा। तो आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन करके रखिएगा, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये आपके लिए स्मार्ट वर्क है कि जितना आपका हो गया उस चीज़ को आप यूटिलाइज करना है। आप न्यूमेरिकल्स लगा के चले आए, हमेशा आपने न्यूमेरिकल्स लगाए, जो टीचर ने कहा उस चीज़ को फॉलो किया, आपने डेली थ्योरी पढ़ी, डेली आपने आठ नौ घंटे का डेडिकेटेड टाइम दिया नीट एंट्रेंस एग्जामिनेशन की स्टडी के लिए, लेकिन अब आपको इसको वेस्ट नहीं होने देना। इस हार्ड वर्क को अब स्मार्ट वर्क में कंप्लीट होगी। जो छोटी छोटी गलतियां हैं इन दो महीने के टाइम पीरियड में छोटी छोटी गलतियों को निकालो, हर टाइम पे एक मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करो। मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करने का भी आपका एक आइडल टाइम होना चाहिए, जो नीट एंट्रेंस एग्जामिनेशन के पेपर का टाइम है। आप नीट एग्जामिनेशन पेपर में पहले बायोलॉजी, फिर केमिस्ट्री, फिर फिजिक्स सॉल्व करना चाहते हैं तो ऐसे ही मॉक टेस्ट पेपर में कीजिए। तीन घंटे बिल्कुल डेडिकेटेड के साथ बैठिए, साथ में अपने घर में किसी को रख लीजिए, भाई को, बड़ी बहन को, मम्मी को, कि आप बैठ जाइए। अगर मैं कैलकुलेटर यूज़ करने का मेरा मन करे, मेरा उठने का कुछ मन करे तो मुझे रोकिए। मुझे दो से पाँच के बीच में अपने आप को फुल नीट एंट्रेंस एग्जामिनेशन के पेपर के लिए अपने आप को यहाँ पे तैयार करना है। आप बिल्कुल अपने आप को फाइनल तैयार कीजिए। तीसरे वो स्टूडेंट जिन्होंने थ्योरी पे हमेशा ध्यान दिया, आप हमेशा थ्योरी पढ़ते रहे, आपने न्यूमेरिकल्स पे इतना फोकस नहीं किया, आपने फिजिक्स की भी थ्योरी पढ़ ली लेकिन न्यूमेरिकल्स पे आपने उतना फोकस नहीं किया। आप सोचिए हम लगा लेंगे न्यूमेरिकल एग्जाम में जाना है, मुझे तो फॉर्मूला याद हो गए हैं, आपने फॉर्मूला सारे रट लिए, आपने केमिस्ट्री के सारे एक्सेप्शन आपने रट लिए, आपने बायोलॉजी की पूरी थ्योरी रट ली, लेकिन आपने न्यूमेरिकल्स ही क्वेश्चन ही नहीं लगाए। आपके लिए अब ज़रूरत है क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना। फाइनल मैच खेलने से पहले प्रैक्टिस मैच खेलना जरूरी है, क्योंकि जब आप प्रैक्टिस मैच खेलेंगे तब आपको पता चलेगा कि फाइनल मैच में कौन सी बॉल पे, कौन से बाउंसर पे आपको क्या करना है, किस बॉल को आपको छोड़ना है, किस बॉल पे आपको थोड़ा सा मेहनत करनी है, कौन से बॉल अगर आपके पास है तो आप आउट हो जाएंगे। तो वही चीज़ आपको जो चीज़ बताती है वो आपके यहाँ पे जो आपके न्यूमेरिकल्स हैं, जो आपकी प्रैक्टिस्ड क्वेश्चन है, इन प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको इन सब चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज देते हैं।
तो अगर अभी तक आपने न्यूमेरिकल्स फॉलो नहीं किया, आपने अभी तक थ्योरीज पढ़ते रहे, आप फॉर्मूलाज पढ़ते रहे, आपने कॉन्सेप्ट, देखिए फॉर्मूलाज रटना एक गलत बात है। अगर आप कॉन्सेप्ट देखो, जो रटने वाला है जिसका कोई काम ही नहीं कर सकते उसको तो रटने पड़ेगा, लेकिन हर एक चीज़ को रटने की ज़रूरत नहीं है। जब आप क्वेश्चंस लगाएंगे ना, जैसे फिजिक्स के आप कोई भी चीज़ के क्वेश्चंस लगाएंगे ना, तो आपको वो कॉन्सेप्ट अपने माइंड में क्लियर होते जाएंगे, फिर आपको फॉर्मूलाज याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब एग्जामिनर कोई भी हो, कोई भी entrance examination, NEET entrance examination में 180 क्वेश्चन आपको करने, तो एग्जामिनर क्वेश्चन ऐसा ही बनाएगा कि एक मिनट के अंदर आपको 95% क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि एक मिनट के अंदर आप उनका आंसर निकाल सकते हो। लेकिन हम क्यों नहीं निकाल पाते, हमको क्यों 2 3 4 मिनट लगते हैं? क्योंकि हमने प्रैक्टिस ही नहीं कर रखी है, हमने फॉर्मूलाज याद कर रखे हैं, हमने उनको कभी अप्लाई ही नहीं किया, हमने कभी किसी कॉन्सेप्ट को समझने के बाद उसको अप्लाई ही नहीं किया। तो क्वेश्चंस लगाइए, ऐसे स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी है कि क्वेश्चन अभी आप जितने लगा सकें वो आपके लिए ज़रूरी है। अगर आपने क्वेश्चंस नहीं लगाए तो फिर वहाँ आप फॉर्मूला सोचते रह जाएंगे और सामने वाला जितने देर में आप एक क्वेश्चन का फॉर्मूला सोचेंगे, सामने वाला उतने टाइम में 3-4 क्वेश्चन करके ले जाएगा। तो अब आपको ज़रूरत है कि आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें और जितनी आप प्रैक्टिस कर सकें, थ्योरी तो आप पढ़ेंगे ही, आप उतनी करें। इसलिए मैंने शुरुआत में कह दिया था कि आपको अपना एक टाइम टेबल ऐसा बनाना है जिस टाइम टेबल में आप थ्योरी के साथ साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस को भी, टेस्ट पेपर सॉल्विंग को भी बैलेंस करके चल सकें। जो बच्चा इन दोनों चीज़ों को बैलेंस करके चल लेगा उसका NEET Entrance Examination में सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकेगा। लेकिन अगर आपने इस टाइम पे एक दिन को भी अगर आपने वेस्ट किया किसी फालतू के कामों में, या फिर एक दिन भी आपने टाइम टेबल ब्रेक किया अपना, आपने स्टडी का अपना फ्लो ब्रेक किया, तो फिर आपका वो एक दिन का ब्रेक फ्लो आपका ब्रेक करना आपको काफ़ी भारी पड़ सकता है। तो मैंने तीन टाइप के तीन कैटेगरीज में आपको प्लेस किया। आपको जो भी अपना लगे, अब आपको मालूम होगा कि आपने अभी तक क्या किया है, आपने हार्ड वर्क डेडिकेटेड स्टडी की है या नहीं की, आपने अभी तक बिल्कुल भी हार्ड वर्क किया या नहीं किया, आपने हार्ड वर्क किया लेकिन आपने न्यूमेरिकल्स वगैरह नहीं लगाए, आपने सारी थ्योरीज पढ़ ली, तो ये चीज़ अब आपको मालूम होगी। मुझे मालूम नहीं होगी, मैं आप लोग इस कैटेगरी में आते मैं नहीं बताऊँगा। आप समझिए और इस चीज़ को यूटिलाइज़ कीजिए, स्टडी पे फोकस रहिए। केवल यही एक तरीका है, मैं आपको बताऊं कि hard work, smart work, numerical practice, यही एक तरीका है, बाकी कोई तरीका नहीं है कि 30 दिन में फोड़ देंगे, 40 दिन में क्रैक कर लेंगे, एम्स दिल्ली पहुँचे केवल केवल 30 दिन में, ऐसा कोई भी तरीका नहीं है। अगर 30 दिन में बिना हार्ड वर्क के, बिना स्टडी के एम्स दिल्ली पहुंचा जा सकता था तो फिर ये साल भर की फ़ीस बच्चे पे नहीं करते। हर कोई बच्चा कहता है जब 30 दिन में पहुंच ही सकते हैं तो केवल 30 दिन की ही यहाँ पे कोर्स दें। हर बच्चा सोचता है अगर 45 दिन में ही हमको यहाँ पे नीट क्रैक कर सकते हैं तो क्यों हम अपने पापा की पूरी साल भर की फ़ीस जो कमाई है वो एक साल भर की फ़ीस यहाँ पे इंस्टीट्यूट में पे करें, केवल 45 डे का क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लेंगे, उसमें हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है। Hard work, smart work, hard work और स्मार्ट वर्क दोनों लेके चलना है। अब आपको क्या लेके चलना है, आप किस जगह अपने आप को पाते हैं वो आपको खुद डिसाइड करना है। आपको कोई भी हेल्प की ज़रूरत हो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा, मैं कोशिश करता हूँ मैं हर किसी का मैसेज का रिप्लाई कर सकूँ, थोड़ा सा डिले हो सकता है लेकिन मैं आपका मैसेज का रिप्लाई करने की कोशिश करता हूं। तो आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you students.